नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel kalamstudy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे RAS MAINS के पेपर के बारे में। RAS MAINS का फर्स्ट पेपर 2016 का जो फर्स्ट पेपर था वो हमने बनाकर डाल दिया था। यदि आपने नहीं देखा है तो उसका वीडियो का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप वह देख लेना। अब चर्चा करेंगे RAS MAINS में 2016 में जो पेपर सेकंड आया था उस पेपर सेकंड के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, तो नीचे कमेंट करके बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों ये वीडियो चर्चा में करें इससे पहले आपको बता दूं, यदि दोस्तों आपने RAS MAINS का 2018 का एग्जाम दिया है या नहीं भी दिया है तो आरएस की तैयारी कर रहे हैं तो 2018 में जो प्रश्न आए थे, मेंस में प्रश्न आए थे, वो सभी प्रश्न हमने वीडियो बनाकर डाल दिए हैं। तो उनका लिंक भी दोस्तों यदि आपने नहीं देखा है तो उनका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां पर जाकर आप वह भी देख सकते हैं या हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर RAS MAINS के पेपर आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दूं कि हम RAS MAINS का जो ये सेकंड पेपर चर्चा करने जा रहे हैं उसके क्वेश्चन क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा। आंसर दोस्तों आपको खुद ही करने होंगे। मैं सिर्फ आपको जो आरएस का पेपर है वह उपलब्ध करवा रहा हूँ। तो इसमें कितने क्वेश्चन आए थे और कितने क्वेश्चन कितने कितने नंबर के आए थे वो सारी जानकारी चर्चा करते हैं। तो देखते हैं दोस्तों कि पेपर सेकंड है वह आया था जनरल स्टडीज एवं जनरल नॉलेज का पेपर आया था। इसमें टोटल दोस्तों 200 मार्क्स के क्वेश्चन आए थे, टोटल 43 यानी 43 क्वेश्चन टोटल आए थे। अब फर्स्ट यूनिट है भाग ए है, तो फर्स्ट यूनिट 65 नंबरों की होगी, उसका जो भाग ए है ये 20 नंबरों का होगा। तो पहले ये चर्चा करते हैं दोस्तों। इससे पहले दोस्तों आपसे एक निवेदन है, वीडियो आप एक लाइक जरूर करें जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है, तो हम अच्छे वीडियो आपके लिए लेकर आते रहते हैं। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का सा बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे आगे सभी जानकारी जो भी आरएस से संबंधित जानकारी है वह आप तक पहुंचती रहे, या आरएस के जो भी पुराने पेपर हैं वो सभी हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तो दोस्तों यूनिट फर्स्ट में भाग ए चर्चा करते हैं। इसमें दोस्तों आपको आंसर आपको पंद्रह पंद्रह शब्दों में देने हैं, तो सभी प्रश्न 2 अंकों के हो गए। तो कितने क्वेश्चन है वो देखते हैं। तो ये पहला जो क्वेश्चन आया था वह था दोस्तों कि नीचे दी गई श्रृंखला संख्या श्रृंखला में ऐसे कितने पांच हैं जिनके ठीक पहले के 2 अंकों का योग उसके ठीक बाद के 2 अंकों के योग से अधिक नहीं है। तो ये आपको नीचे संख्या दी गई है, वीडियो को प्यूज करके आप आराम से देख सकते हैं। तो इसका आंसर दोस्तों आपको क्वेश्चन आप हल कर लें तो आंसर आप नीचे कमेंट करके हमें बताएं, जिससे बाकी लोगों तक भी इसका आंसर पहुंच पाए। नेक्स्ट है दूसरा प्रश्न है, एक कण एक वर्ताकार चक्कर 1 मिनट में पूरा करता है, परंतु वह क्रमानुसार आधा चक्कर घड़ी की दिशा में तथा एक तिहाई चक्कर घड़ी की विपरीत दिशा में चलता है, तो वह समय ज्ञात कीजिए जिसमें वह कण एक चक्कर पूरा करेगा। तो इसका आंसर भी आप नीचे कमेंट करके बताइए।
अगला जो प्रश्न आया था वह था दोस्तों, एक से अधिक वह छोटे से छोटा पूर्णांक ज्ञात कीजिए जो एक साथ किन्हीं कतिपय पूर्णांकों का वर्ग या घन हो। तो ऐसे क्वेश्चन दोस्तों RAS Main में 2016 में जो पेपर सेकंड था उसमें पूछे गए थे। दोस्तों आपको कितने क्वेश्चन आ रहे हैं तो इन क्वेश्चनों के आंसर आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। चौथा क्वेश्चन जो आया था वह था एक समकोण त्रिभुज ए बी सी में कोण बी समकोण है तो सिद्ध कीजिए ए बी का whole cube plus B C का whole cube is greater than A C का होल क्यूब। तो इसका आंसर आपको देना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन था वह था दोस्तों, प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का प्रसरण क्या है, नेचुरल नंबर का वेरिनेस क्या है, प्रसरण क्या है। तो ये क्वेश्चन लगातार पूछे गए थे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह दोस्तों, यदि ए बी व सी तीन ऐसे समुच्चय हैं कि कोई भी दूसरे का उपसमुच्चय नहीं है, वेन आरेख का उपयोग करके A minus C, C minus B ज्ञात कीजिए। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये दो दो नंबर के क्वेश्चन है। यदि एक निश्चित कूट भाषा में S H A N T I शांति को A nine eight one A four B zero नौ लिखा जाता है तो F O R U M forum को six A five A eight B one A three लिखा जाता है। तो उसी कूट भाषा में B U I L D build build को क्या लिखा जाता है? तो ये आंसर आपको देना है। दोस्तों आप यदि आपको पेपर चाहिए तो आप हमें नीचे कमेंट करिए, हम उसका लिंक आपको नीचे दे देंगे। नेक्स्ट है, दिए गए चित्र में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो दिए गए चित्र का छायांकित भाग का क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। तो ये चित्र है, तो वीडियो को प्यूज करके आप आराम से देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी इसका ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए अधिकतम अंक का 36% की आवश्यकता है। एक विद्यार्थी को चौरानवे अंक प्राप्त होते हैं और उसे चौदह अंकों से अनुत्तीर्ण घोषित कर दिया जाता है। तो दोस्तों अधिकतम अंकों की गणना कीजिए, तो अधिकतम अंकों की गणना आपको करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण प्रत्येक 60 सेकंड पश्चात एक सीटी बजाता है तो दूसरा उपकरण प्रत्येक बासठ सेकंड के पश्चात सीटी बजाता है। तो पहली बार वे दोनों उपकरण 10 ए एम पर 7 सीटी बजाते हैं, तो ज्ञात कीजिए कि वह शीघ्रतम समय ज्ञात कीजिए जब वे दोबारा एक साथ सीटी बजाएंगे। तो ये दोस्तों 10 नंबर का क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है पार्ट बी। तो पार्ट बी दोस्तों इसमें 25 अंकों के होंगे, तो प्रत्येक प्रश्न 5 अंकों का होगा और 25 अंकों का पूरा होगा, तो 5 से 5 के 5 क्वेश्चन होंगे। तो ये क्वेश्चन जो आया था वह आया था दोस्तों जे के एल एम एन और ओ एक परिवार के सदस्य हैं तो सभी सदस्यों का व्यवसाय भिन्न भिन्न है। यदि परिवार में दो विवाहित युगल हैं, फर्स्ट क्या हो गया, परिवार में दो विवाहित युगल हैं। सेकंड हो गया एम एक चिकित्सक है और उसकी पत्नी एक इंजीनियर है, जे ओ की पुत्री है, वह एल की बहन है, के एल के दादा हैं, वह इनकी शादी एक अध्यापिका से हुई है, एल एक क्लर्क है, वह उसकी माता एन है। तब दोस्तों एम की पत्नी कौन है ये आपको ज्ञात करके बताना है। तो ये ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन आ गया है, तो एम की पत्नी क्या है ये आपको ज्ञात करके बताना है। दोस्तों ये पेपर हम हम आपको इसलिए उपलब्ध करवा रहे हैं कि आप आरएस की तैयारी बेहतर तरीके से कर सकें। तो ये क्वेश्चन है दोस्तों, यदि टेन थीटा बराबर एक्स साइन थीटा बटा one minus x cos theta, आगे है टेन थीटा, टेन थीटा नहीं है सॉरी, बराबर वाई साइन थीटा बटा one minus y cos theta, तो सिद्ध कीजिए कि साइन थीटा बटा साइन बराबर एक्स वाई का आंसर क्या होगा। तो क्वेश्चन आपको प्यूज करके देख लें तो आराम से इसको हल कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एन तीन अंकों की सात के गुणज की कोई संख्या हो तो उसके पाँच के भी गुणज होने की क्या प्रायिकता है, तो उसके पाँच के गुणज होने की क्या प्रायिकता है आप बताइए। नेक्स्ट है, एक हजार से अधिक न हो वह सबसे बड़ी पूर्णांक संख्या क्या होगी जिसमें पाँच से विभाजित करने पर शेषफल तीन एवं सात से विभाजित करने पर शेषफल पाँच तथा नौ से विभाजित करने पर शेषफल सात रहता है। तो ऐसे क्वेश्चन दोस्तों 2016 में पूछे गए हैं, तो ऐसे क्वेश्चनों का आप तैयारी करते रहें। नेक्स्ट जो है वह कि श्रीमान एक्स ने दो योजनाओं ए और बी में धन निवेश किया जो क्रमशः पाँच प्रतिशत और दस प्रतिशत प्रतिवर्ष चक्रवृद्धि ब्याज प्रदान करती थी। यदि दो वर्षों के बाद दोनों योजनाओं द्वारा कुल अर्जित ब्याज की राशि दो हजार पिचहत्तर रुपये थी तथा कुल निवेश किया गया धन पंद्रह हजार रुपये था, तो योजना ए में निवेश की गई राशि ज्ञात कीजिए। तो ये प्रश्न दोस्तों 2016 के मेन के सेकंड पेपर में पूछा गया था। अब देखते हैं पार्ट सी, फर्स्ट यूनिट का जो पार्ट सी है उसमें 20 नंबर के प्रश्न आएंगे, तो प्रत्येक प्रश्न दोस्तों 10 अंकों का होगा। इनका उत्तर आपको 100-100 शब्दों में देना है। तो 10-10 नंबर के दो क्वेश्चन होंगे। तो ये क्वेश्चन देखते हैं कि दो नल ए और बी एक टंकी को क्रमशः 5 घंटे तथा 20 घंटे में अकेले भर सकते हैं। यदि दो, दोनों नल खोल दिए जाएं तो टंकी में एक छेद के कारण उसको पूरा भरने में 30 मिनट और अधिक लग जाते हैं। यदि टंकी पूरी भरी हुई है तो उस छेद में से सारे पानी के निकलने पर टंकी को खाली होने में कितना समय लगेगा, कितने घंटों में बताना आपको कितने घंटे लगेंगे। तो ये क्वेश्चन दोस्तों बड़ा क्वेश्चन है, ये आपको 100 शब्दों में करना है। तो 10 नंबर का ये प्रश्न है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है कि एक चुनाव में मतदाता सूची में से 10% मतदाताओं ने अपना मत नहीं दिया तथा सात मत जो साठ मतदाता है उन्होंने मतपत्र रिक्त डाले। वहां पर केवल दो उम्मीदवार थे। विजेताओं को मतदाता सूची में से सैंतालीस प्रतिशत मतदाताओं का समर्थन मिला तथा उसके प्रतिद्वंदी को तीन सौ आठ मत प्राप्त हुए। दोस्तों मतदाता सूची में मतदाताओं की संख्या कितनी है वह आपको ज्ञात करनी है। तो ये क्वेश्चन दस नंबर का क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है यूनिट सेकंड। तो दो हज़ार सोलह के जो पेपर सेकंड आया था उसमें मेंस में तो यूनिट सेकंड का जो पार्ट ए है वह देखते हैं। तो यूनिट सेकंड भी सत्तर नंबर की होती, उसमें पार्ट ए में दस नंबर का था। अब प्रत्येक प्रश्न इसमें दो अंकों का था, पंद्रह पंद्रह शब्दों में आपको इसके आंसर देने हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं यूनिट सेकंड का पार्ट ए का कि एक हल्की व भारी वस्तु का संवेग समान है, इनमें से किसकी गतिज ऊर्जा अधिक होगी। तो ये नॉर्मल क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट है नाभिकीय पदार्थ का घनत्व है नाभिक के आकार पर किस प्रकार निर्भर करता है, क्या परमाणु का घनत्व भी इसी नियम का पालन करता है। तो ये आपको हल करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जूल थॉम्सन प्रभाव से आप क्या समझते हैं। अगला क्वेश्चन है डेंगू बुखार के कारक जीव तथा इसके वाहक का नाम बताइए। तो डेंगू फीवर है उसके कारक जीव एवं इसके वाहक का नाम आपको बताना था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन था वह था छत्र प्रजातियां क्या हैं, छत्र प्रजाति का एक उदाहरण दीजिए। अगला देखते हैं, अगला आ गया पार्ट बी। तो यूनिट सेकंड का पार्ट बी आ गया, ये बीस नंबर का है, उसमें प्रत्येक प्रश्न दोस्तों पाँच पाँच नंबरों का है। तो पाँच पाँच नंबरों के चार क्वेश्चन इसमें होंगे, तो पचास शब्दों में आपको आंसर देना है। तो छह नंबर का क्वेश्चन है पेपर सेकंड का कि ग्रहीय गति के केपलर के नियमों को लिखिए। दोस्तों यदि आपने पेपर फर्स्ट एवं आगे के पेपर यदि नहीं देखे हैं तो उसका लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वह पेपर भी आप आर एस के जरूर देखें जिससे आपकी तैयारी बेहतर हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है पेय पदार्थ के नमूने में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता चार गुणा दस की पावर माइनस तीन एम है, तो इसका पीएच क्या होगा। ये लॉगरिथम में मान दिया गया है, तो वीडियो को प्यूज करके आप आराम से इसको हल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आनुवांशिकतः अभियांत्रिकी इंसुलिन पर टिप्पणी कीजिए। तो जनरल साइंस से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, साइंस से क्वेश्चन बहुत ही पूछे जा रहे हैं। एक पारिस्थितिकी तंत्र के विभिन्न पोषक स्तरों को सूचीबद्ध कीजिए तथा प्रत्येक पोषक स्तर के उचित उदाहरण दीजिए। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट दोस्तों पार्ट सी आ गया, तो पेपर सेकंड का यूनिट सेकंड का पार्ट सी आ गया, ये चालीस नंबर के हैं। तो प्रत्येक प्रश्न दस अंक का है, यानी दस अंकों के चार प्रश्न इसमें होंगे, तो सौ सौ शब्दों में इनके आंसर आपको देने हैं। तो दस नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों कि संचार निकाय से आप क्या समझते हैं, संचार निकाय का ब्लॉक चित्र देते हुए उसके अवयवों को समझाइए। तो उसके अवयवों को समझाना है। अगला जो क्वेश्चन आया था वह है ठोस के बैंड सिद्धांत के आधार पर चालक, अर्धचालक व कुचालक में भेद कीजिए, यानी ठोस के बैंड सिद्धांत के आधार पर चालक, अर्धचालक एवं कुचालक में भेद करना था। तो मान नेक्स्ट है मानवों में गुणसूत्री विकार क्या होते हैं, तो इस प्रकार के किन्हीं दो विकारों के कारण एवं लक्ष्य लिखिए। तो कारण एवं लक्ष्य लिखने थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन था दोस्तों कि राजस्थान सरकार के पशुपालन विभाग द्वारा चलाए जा रहे नस्ल सुधार कार्यक्रम की विवेचना कीजिए। तो ये तेरह नंबर का क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट आ गया दोस्तों यूनिट थर्ड। तो यूनिट थर्ड में भाग ए आ गया। तो यूनिट थर्ड है ये पैंसठ नंबर का है। तो यूनिट में भाग ए है ये दस नंबर के हैं। तो प्रत्येक प्रश्न दो दो अंकों के होंगे, पांच क्वेश्चन इसमें होंगे। तो ये देख लेते हैं कि उल्का झीलें क्या है। तो उल्का झीलें के बारे में क्वेश्चन आया है, उल्का झीलें क्या है इसके बारे में आपको बताना है। नेक्स्ट है अधिकेंद्र क्या है, तो अधिकेंद्र के बारे में आपको बताना था। नेक्स्ट है भारत में कौन से क्षेत्र शीतकालीन वर्षा प्राप्त करते हैं, तो भारत में कौन से क्षेत्र हैं शीतकालीन वर्षा प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजस्थान के मुख्य अधात्विक खनिजों के नाम लिखिए। नेक्स्ट है सन 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में पुरुष एवं स्त्री साक्षरता की दर क्या है, वह आपको बतानी है। तो ये पांच क्वेश्चन इसमें पूछे गए थे। अब है यूनिट थर्ड का पार्ट बी। तो ये दोस्तों 25 नंबरों का है। तो प्रत्येक प्रश्न पाँच अंक का था, 50 शब्दों में इसका आंसर आपको देना था। तो 25 अंक का है तो पाँच पाँच क्वेश्चन पाँच पाँच नंबरों के आएंगे। तो ये छह नंबर का क्वेश्चन है, उत्तरी अमेरिका की महान झीलों की अवस्थिति, नाम एवं महत्व को संक्षेप में स्पष्ट कीजिए। तो ये आपको बताना है। दोस्तों ऐसे ही हमने आरएस के बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं, यदि आपने वो नहीं देखे हैं तो उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या हमारे चैनल के होम पेज पर प्ले लिस्ट में जाकर आप आरएस में देख सकते हैं। तो भारत की बी एस एच डब्ल्यू प्रकार की जलवायु को स्पष्ट कीजिए, ये आपको स्पष्ट करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय मानसून पर ला नीना के प्रभाव को स्पष्ट कीजिए। तो भारतीय मानसून का हाल ही में मौसम चल रहा है, तो मानसून पर ला नीना के प्रभाव का स्पष्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया था वह था राजस्थान में इमारती पत्थरों के प्रकार एवं वितरण को संक्षेप में समझाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजस्थान में लिग्नाइट कोयले के वितरण एवं औद्योगिक उपयोग के बारे में लिखिए। तो ये जो क्वेश्चन है उसके बारे में आपको बताना था। तो ये क्वेश्चन दोस्तों आए थे यूनिट थर्ड के पार्ट बी में। अब देखते हैं यूनिट थर्ड का जो पार्ट सी है दो हज़ार सोलह मेंस पेपर का पेपर सेकंड का, तो पार्ट सी ये तीस नंबरों का है। तो प्रत्येक प्रश्न दस अंकों का निर्धारित है, तो तीन क्वेश्चन होंगे, वह आपको सौ सौ शब्दों में इसके आंसर देने होंगे। तो ये प्रश्न है दोस्तों भूगर्भिक समय सारणी के विभाजन को स्पष्ट कीजिए। तो ये भूगर्भिक समय सारणी है, इसके विभाजनों को आपको स्पष्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया था वह था दोस्तों भारत के तटीय मैदानों को उप विभागों में विभाजित कीजिए तथा उनकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। अब जो तेरह नंबर का क्वेश्चन था वह देख लेते हैं। तो वह क्वेश्चन दोस्तों आया था कि राजस्थान की भील जनजाति के आवास, अर्थव्यवस्था एवं समाज का वर्णन कीजिए। तो ये क्वेश्चन RAS Mains में पेपर सेकंड में 2016 में दोस्तों पूछे गए थे। तो इतने क्वेश्चन 2016 के पेपर में पूछे गए थे। तो ये पेपर कंप्लीट हो गया। तो सभी क्वेश्चन हमने आपको बता दिए। हम दोस्तों जल्द ही इसका पेपर थर्ड जो RAS Mains का 2016 में हुआ था उसका पेपर थर्ड एंड पेपर फोर दोनों पेपर हम आपके लिए लेकर आएंगे। तो आप हमसे जुड़े रहें। यदि वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें जिससे सभी तक यह पेपर पहुंच पाए। यदि चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब तथा उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को दबाकर ऑल को सिलेक्ट कर लें, जिससे सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे तथा आरएस के बारे में सभी जानकारी आप तक यूं ही पहुंचती रहे। तो धन्यवाद दोस्तों।